जैसा के आप लोग जानते हैं simple interest यानि सदारन ब्याज का part one का किलास हो चुका है जिसमें हम theory बताएं हैं कि सदारन ब्याज होता क्या है और bankों में आम तोर से हम लोगों को compound interest ठीक है वो मिलता है compound interest मिलता है तो simple interest का जो लोग पहले वीडियो नहीं देखे हैं वो पहले जाके पहला वाला वीडियो part 1 पूरा देख ले और description में वो देज जा चुका होगा इसमें हम लोग आज part 2 type 2 शुरू करेंगे ठीक है अब यह देखिए यह question देखिए पहले जो लोग नहीं classes में नहीं हैं वो जाके पिछला वीडियो जरूर से देखें क्योंकि वहां पर सब theory बताया गया है इंटेस्ट किसको बोलते हैं normal हम लोग एक फर्मूला लिखाए थे i equal to जो सबसे important है PTR by 100 इसमें बताया गया था आई इंटेस्ट है प्रिस्पल का मतलब होता है जो पहला पैसा आप लोग बैंक में लगाते हैं और यह टी टाइम आप कितने दिनों के लिए लगा है साल या महीना जो भी हो और rate of interest rate of interest इसका मतलब कितना दर से आप लगाए ब्याज का दर कितना इसको पहले हैं यहां पर दिया हुआ है इसको पहले हिंदी में आप समझ लें यहां पर बोल रहा है कि आप कोई भी पैसा लगाई है यह 10% के हिसाब से अगर रखा गया तो यह दूगना कब हो जाए ठीक है इसको आम नोर्मली आगे बना रहे हैं फर्मूला का मदल से कैसे बनेगा यहां बोला है माल लीजिए आप 100 रुपिया रखें ठीक है 100 रुपिया रखें यह डबल हो गया डबल हो गया मतलब पिस पर अगर 100 है इमाउंट कितना हो गया 200 हो गया तो इसमें सदारन व्याज कितना है 100 रुपिया जब आप रखें वह 200 रुपिया हो गया इसका आई कहते और rate दिया गया है rate कितना है 10% आप यहीं formula पर अगर लेकर चलिएगा तो यहां पर हम लोग कितना माने है 100 माने फिर्ट पर इस्टाइडिक में आप 100 रुप्या लगा है तो यहां पर i कितना हो जागा 100 उसके बाद p कितना हो जागा pv कि interest भी 100 है और principal भी 100 है तो principal होगे 100 और time आपको निकालना है क्या वोला है in how many years साल पूछा है आपको निकालना है और यहां पर क्या दिया हुआ है rate दिया हुआ है तो time को T माने और rate को हम लोग क्या माने 10 by 100 100 से 100 कट गया एक जीरो से एक जीरो कट गई तो time equal to कितना हो गया time यहां पर आपको निकल गया 10 यह 10 जो होगा यह क्या होगा अगर आप कोई भी पैसा 10 परसेंट की हिसाब से रख रहे हैं तो वह 10 सालों के बाद आपका दोगना हो जाएगा ठीक है अब मान लीजे इसको नॉर्माली ट्रीक से कैसे बनाएंगे यहां आम तो इसे यह ट्रीक नहीं है उसको आप उतार लीजिएगा ठीक है और यहां पर देखिए आप मान लीजे आप पैसा रखे 100 वो बढ़के 200 हो गया इसका मतलब 100 यह क्या है 100 इंट्रेश्ट है अपको हम पहले बताए थे मान लीजे आप 100 रुपया रख रहे है और 10 percent रख रहे हैं 10 percent के हिसाब से अगर आपको पैसा मिल रहा तो एक सो रिपया अगर एक बरस के लिए रहे हैं तो एक सो रिपया बढ़एगा सफ यहां बर कु कितना रिपया ना तो एक सू ठीक यह अब रखेंगा इसको 10 से कि wijड कर दीजिए हम सिंपल इंटेट बने का मौने आप दस 10% के हिसाब से 5 साल रखे तो पांसाल लखे तो आपको 50% बढ़ेगा यहाँ पर बोला है कि 100 बढ़ जा रहा आपको माली जी एक बढ़ जा रहा तो 10 पर संट करके भर रहा तो टोटल 100 बढ़ने में आपको 10 साल लग जाएगा ठीक है प्रिविएस वीडियो आप जरूर से देखें, अब यह कोस्टन में आ जाएं, यहां क्या लिखा हुआ है, कोस्टन नमद दो, इसको आप लोग उतार लीजिएगा, A sum of money at a certain rate of simple interest becomes 4 times in 15 years, find the rate percent per annum. आप इसको पहले formula के मदद से बना सकते हैं, एक ही formula है, जो बहुत famous है, इसी पर सब बन जाएगा, मान लीजिए आप 100 रिप्या रखे, 100 रिप्या बढ़ कर कितना हो जा रहा, 100 रिप्या बढ़ के 4 times हो जा रहाया, यानि 400 रिप्या हो जा रहा, तो आपका interest कितना हो रहा, तीन सो रिप्या हो रहा, ठीक है, तो formula का मदद से हम क्या कर सकते हैं, मेरा interest थीन सो हुआ, principal कितना माने थे, principal माने थे 100, एक सो रिप्या रखें, और interest हो गया, 300 कितना सालों में टाइम दिया हुआ है 15 सालों में और रेट निकलना है आप यहां से सोब कर सकते हैं 100 क्या है फिक्स है यह कड़ गया 15 अब यह प्रिवियो विडियो ला फंडा मान लिजिए 100 रिप आप रखें और बढ़कर 400 रिप आओ गया इसका मतलब बढ़ा कितना 300 300 जो बढ़ा है वह 15 सालों में बढ़ा है ना तो इसको 15 से डिवाइट कर दिजिए जब 15 से आप डिवाइट किजिएगा तो 20 आएगा और यह 20 क्या हो जाएगा यह 20 परसेंटेज हो जाएगा रेट हो जाएगा आपको सिंपल एक फंडा याद आखना पड़ेगा अगर रेट दिवाइट किजिए गा इंट्रेट से तो वह टाइम आएगा तो परसेंटेज आएगा नोर्मल चीज है क्योंकि यह फॉर्मूला में चार बेरियेबल दिया हुआ है चार बेरियेबल में से तीम कुछ भी दिया रहेगा अगर तो चौंथा जो निकलेगा ठीक है नेक्ट कोस्टन पर आते हैं हम लोग यह तीम नंबर कुस्टन फिर आजा यहां लिखा हुआ है समक मनी बिकांब सेवेन बाइसिक्स इसका मतलब होता है जितना भी तुम पैसा लगा रहे हो उस पैसा का सेवेन बाइसिक्स हो जा रहा कब तीन साल के बाद इन तीन साल एक एक खास जेर इसफान ये दी ए इसमें क्या है इसमें क्या क्या दिया हुआ है आप मानलो एक रुप्या लगाए हो, एक्स लगाए हो मानलो, यहां पर एक्स मानलो, आप एक्स प्रिंस्पल लगाए हो जब, तो प्रिंस्पल क्या हुआ है, कुछ सालों के बाद, तीन सालों के बाद, तीन सालों के बाद वो कितना हो गया है, 7 by 6 of itself, मतलब एक्स है, तो यह प्रोमूला वही लेंगे I equal to PTR by 100, I, I नहीं पता है, X है principal और amount कितना है, 7 by 6 है, amount कितना है, 7 by 6 है, आप लोग जानते हैं, A बराबर क्या होता है, A बराबर होता है, P plus I, A कितना है, 7 by 6 X, और principal कितना है, X, I निकल जाएगा, I को यहाँ पर निकाल जाएगा, I इधर ही रहेगा, X इधर आजाएगा, तो क्या हो जाएगा, 7 by 6 X minus X, लासा लेंगे, LCM लेंगे, तो क्या हो जाएगा, 6 LCM, उपर में आ गया 7 X, और यहाँ कुछ नहीं है, तो 1 divided by 6, तो क्या हो जाएगा, 6 X, आपका क्या बचा, X by 6, यह X मानने से अच्छा, 1 मान हो आप सीधा, आप मानने एक रुप्या लगाएगा, तो वो कितना हो जाएगा, 7 by 6 रुपीज हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको मिल चुका है, इंटेस्ट कितना मिला है, इंटेस्ट मिल गिया, X by 6, प्रिंस्पल आप कितना लगाएथे X, टाइम कितना था, 3 साल, रेट, निकल जाएगा, यहाँ से देखो, नीचे नीचे डिवाइड हो जाता है, क्या हो गया, X से X कट गया, आगर इधर ही रख रहे हैं, तो यह क्या पैसा रख रहे हो, तो वह पैसा तीन सालों के बाद 7 x 6 हो जाएगा, आप मानलो एक रुप्यर रख रहे हो, तो शान से विर्फिया हो जा दाए आप मानो सबसे आच्छा जब बटा में जाए तो यहां से निकल गया यह वाला फर्मूला आप लोग रट्टा मानने लोग जो इसको उतार लो अब चार नमद उसी टाइब का है वहां पर amount बोला था seven by six times हो जा रहा है यहां पर देखे क्या बोला आपका amount भी बोलेगा तो amount मानना है और simple interest बोलेगा तो इसको आप बटा में भी कर सकते हैं चलिए हम इसी को पकड़ रहे हैं बटा में करने का भी कोई जरूब करोड़ नहीं है तो मानलीजिए अगर यहां पर 3 डीजिट का यहां पर पॉंट के बाद 3 डीजिट दिया गो है तो मिनिमामें हम फ्रीसिपल कहती हैं Georgia मानलीजration अगर हम थाउजन मनें तो इंटरेश कितना हो गया ही 125 एक सो पचीस हो गया और यहां पर रेट दिया हुआ है रेट कितना दिया हुआ है दस परसेंट और निकालना क्या है टाइम निकालना है आपको हमेशा से यह वाला फर्मूला जो बोल ले हैं एकदम असान है सिंपल इंट्रेस्ट कुछ नहीं है यहांचीक कुछ नहीं है इस लिए इसको पहले पकड़ें देखो यहाँ चार बेरियेर्वल में से तीन बेरियेर्वल दिया हुआ है या तो आम लोग मान लिए हैं कोन-कोन फbersना प्रिंसिपल ईहिंटे Cassa आपका एट पता है अब पूट कर जीजिए, 125, प्रिंस्पल कितना, 1000, टाइम कितना, टाइम निकालना है, रेट 10, यह यह कट गया, यह यह कट गया, अब टाइम कितना हो गया, टाइम हो गया आपका, 125 उपर, और जब यह वाला यही पर छोड़ दिये हैं, तो इन दोनों को नीचे मिला देंगे तो यहां पर हमलों का टाइम निकल गया, 5 by 4, 5 by 4 का मतलब क्या होता है, एक सही, एक बटा चार, ठीक है निकल गया, अब आपको माल लिजें, यहां पर 0.125 टाइम ना दे के आपको अगर बटा में देता, तो 0.125 को अगर आप बटा में करना चाहेंगे, तो क्या पोइंट दस्मला को अठा कर नीचे में एक, और उसके बाद दाहिना तरफ, राइट साइज जितना डिजित होतना 0, तीन डिजित है तो 3 जिरो, लेट साइज जिरो का कोई महत्त नहीं है, ठीक है, 25 टाइम्स, 5, 1,125 और यहां पर हो जाएगा, 40, इसका मतलब, एक बटा, 8, 0.125 को हम लोग एक बटा, 8 भी बोल सकते हैं, अब उसके बाद यहां पर कुछ मानने का जुरूरत नहीं होगा, मानने जी आप प्रिंस्पल एक रुप्या रखे हैं, तो इंटेस्ट कितना हो जागा, एक बटा, 8, रेट दिया हुआ है, 10 परसेंट, टाइम पूछा है, तो आप कर सक इसे भी बनाइए, सिंपल वे में, इसमें भी टीक लगता है, लेकिन आपको टीक लगाने का कोई जुरूरत नहीं है, हाड़ली आपको 30 सेकंड, 15 सेकंड हाथ इस पर चलाइए, तुरंत हो जागा, ठीक है, अगर यह 0.125 आम तोर से सब को यार जाता है, 1 by 8 है, ठीक है, 1 by 8 अब आ जाते हैं, आपको पांच नुमर गोस्टन पर, इसको आप लोग पतार लिजेगा, सब इजी कोस्टन है, पहले आप लोग इजी कोस्टन सब कर लो, उसके बाद एक मिक्स कोस्टन, ला देंगे, जो सिंपल इंटेष और कंपांड इंटेष दोनों रहेंगा उसमें, और उस पे option के साथ हम लोग किस तरह option को eliminate करते हैं, उसमें हम लोग सीख पाएंगे. बहुत सरा ऐसा option होता है, कि question देखकर ही, समझ में आ जाता है, कि 4 में से 2 option तो ऐसी eliminate हो जाएगा, और एक option वो भी eliminate हो जाएगा, हम लोग देखेंगे, कभी-कभी क्या होता है, 9 जा, 9 तो आएगा ही, तो 9 कर टेबल में जो रहेगा, वही answer होता है, जब वो ऐसा question पर आएगे, तो आपका clear हो जाएगा, यहां पर देखिए, उस type का question ने इसमें थोड़ा सा अलग किया, बोल रहा, एसम of money becomes 9 by 16 of its principal, बोल रहा, पिंस्पल आप जितना भी मानिये, 9 by 16 हो जा रहा, उसके principal को, मान लिजिए, एक रूप्या principal माने, पहले एक माने थे, इस बार हम एक रूप्या ही मान रहे, अगर मान लिजिए, पिंस्पल आप एक रूप्या माने, तो यह कितना हो जाएगा, एसम of money becomes 9 by 16 of its principal at a rate of simple interest, यहां पर कुछ भूल हुआ है, यहां होता है कि मतलब, यह जो 9 by 16 है, उसका SI है, ठीक है, मतलब, एसम of money becomes 9 by 16 of its principal at a rate of simple interest, if time and rate are same, मान लिजिए, थोड़ा सा भूले, यह 9 by 16 जो दिया हुआ है, as a interest दिया हुआ है, amount नहीं दिया हुआ है, ठीक है, अगर मान लिजिए, पिंस्पल एक रूप्या माने हैं, तो आपका interest कितना हो जाएगा, 9 by 16 हो जाएगा, यह amount नहीं बोला है, पिंस्पल मान लिजिए, एक रूप्या माने, तो interest कितना हो जाएगा, 9 by 16, और दूस्टा सेंटेंस में बोला है, if time and rate are same, अगर time और rate दोनों सेम है, मान लिजिए, time को अगर x मान रहे हैं, तो rate को भी x मानना पड़ेगा, ठीक है, अब 4 variable है, चार variable में, समझ लिजिए, 3 दिया हुआ है, ये दोनों x है, तो solve हो जाएगा, देखे कैसे, i equal to क्या होता है, ptr by 100, यही फर्मूला है, अब मान लिजिए, i 9 by 16 है, पिंस्पल एक है, time कितना है, time को भी x मानने है, और rate को भी x मानना पड़ेगा, क्योंकि यहां पर बोल दिया हुआ है, time और rate दोनों एक है, अगर मान लिजिए, rate 10% है, तो 10 साल के लिए लगाया है, अगर rate 5% है, तो 5 साल के लिए लगाया है, जो data है, जो digit है, दोनों में same है, अब यहां पर क्या हो गया, x स्क्वाइर हो गया, x स्क्वाइर हो गया जी, अब देख लिजिए आप, यह मान लिजिए, x उधर चला गया, 900 by 60, तो x जब root चराएंगे, तो क्या हो जाएगा, 900 by 60, 900 को बहर निकालिएगा, आप हो जाएगा 30, और यहां 4, फिर कट जाएगा, काट दीजिए 2-2, 15 बट दो मतलब, x जो निकला, 7.5% निकला, या 7.5 निकला, x जो निकला 7.5, यहां पर क्या बोला है, rate of interest बताओ, rate of interest हमेशा क्या होता है, percentage में होता है, तो 7.5 percentage हो जाएगा, अगर बोलता, साल बता, time बता, तो time क्या हो जाता, 7.5 years हो जाता है, अब हम लोग बढ़ेंगे, type 3 के तरफ, और जो लोग भी अगर previous video नहीं देखें, वो लोग जा कर सबसे पहले previous video देखें, उसमें सीधा साथा concept बताए गया है, ठीक है, आ जाते हैं हम लोग अब, type 3 का एक number question पर, बोल रहा है, an amount at SI, SI का मतलब simple interest, becomes Rs.2520 in 2 साल, and Rs.2700 in 5 years, find rate of interest, यहाँ पर principle नहीं बजाया है, लेकिन बोला है, कोई भी पैसा एक amount बन जाता है, कितना हो जाता है, 2 साल के बाद 2520 रुपिया, और 5 साल के बाद हो जा रहा, 2700 रुपिया, आप बताओ rate percent कितना है, अब इतना देखो, 5 साल के बाद कितना हो जाता है, 2700 रुपिया, और 2 साल के बाद हो जाता है, वो 20 रुपिया, कोई भी तक पैसा एक स legal रखोगे, मांनो 2 साल के बाद, आपका पैसा 2520 रुपिया हो जाता है, पांक साल के बाद 2700 रुपया हो जाता है इसका मतलब स्टार्डिंग में जो आप पिंस्पल लखे उसमें कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ इंट्रेस्ट आरा वो इंट्रेस्ट आते आते हैं दो साल के बाद 2520 और तीन साल के गैप के बाद फर्दर तीन साल के गैप के बाद 2700 रुपया हो जा रहा है तो आम लोग बोल सकते हैं जो तीन साल में तीन साल में कितना रुपया बढ़ गया तीन साल में बढ़ गया आपका 27 पूर्पिया हुआ two साल में 25 पाइशки पासे नर्स neighbors आपको इस्स पिला था तरफ यहां जाल एक चाहिए आप पहले वाला सब्सक्राह सो जा रहा थे चीए पराशी जी यहां पर सुद K मख़र हैं 2520 अधियों कर दिशन ने जो हुआ जो 25त किना क्रें को दू तो 500 ॡ यसाल वन जब साट कुट हो스크 सब्सक्राइब technos हो लित न होगाद दो साल होगा 2 साल में हो जाईगा जिए यहां पर नेक्ट कुछ लिखने के लिए इमांट दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ, इंटेस दिया हुआ है, यह वाला फर्मूला में क्या किया लगता है हम लोगों को यह वाला फर्मूला में प्रिंस्पल लगता है, अमांट नहीं लगता है, जब आपका अमांट दिया हुआ है, इमांट दिया हुआ है, प्रिंस्पल निकालना है, इंटेस्ट दिया हुआ है, आपका प्रिंस्पल कितना निकल जागा, प्रिंस्पल निकल गया, देखिए 120 करना है देखिए जहां भी इमान दिया रहे है अब जब दो साल के बाद 2520 रुपया हो रहा और इंटेश्ट उसमें 120 है तो आप डारेक्ट समझेए पिंस्पल कितना है 2400 रुपया और यहां पर टाइम दिया हुआ है दो साल रेट निकालना है और नीचे 100 वह फिक्स है वह फर्मूला में उसमें कुछ नहीं सुचना है 2020 कट गई ठाइए धिक है और यहां पर disput बैर 25 शो Hogwarts इस मतलब क्या हूं तू पॉइंट्व पर संट टहें धहीं यह वाला भी question में देखिए यहां पर भी 2 साल है और 5 साल है यहां भी 2 साल है और 5 साल है आप इसको attempt भी कर सकते हैं लेकिन इसमें थोड़ा सा दिकत यही है कि यह कुछ English का ऐसा term दे दिया है जिसमें आप confused हो जाई है इसको आप लोग उता लिजिएगा टूप लिजिएगा इसको हम थोड़ा ही रेज करते है क्योंकि यह question और वह question में क्या अंतरे difference है आप देख पाईएगा यहां बोला है a sum of money lent out add simple interest amounts to 720 in 2 साल बोल रहा एक कुछ भी पैसा रखे हो तो आपको 2 साल के बाद 720 रुप्या हो जा रहा है end 2020 2020 हो जा रहा after a further period of 5 साल further period further मतलब दूर further के मतलब उसके बाद तो यहां पर यह नहीं बोला है कि direct 5 साल में 2020 हो रहा यहां बोलने का मकसद यह था यह है कि 2 साल रखने के और 5 साल के बाद कितना हो जादा यहां पर direct बोला है 2725 साल यहां बोल दिया है कि 25 साल में 2700 हो जा रहा लेकिन यहां वह बात नहीं बोला है यहां बोला है कि 2 साल में रखने के बाद उसके और 5 साल बाद यानि आप total 7 years रखिएगा थब आपका हजार बीस होगा तो आप देख लिजें 5 साल में हजार बीस हुआ है यानि आप ऐसे देख सकते हैं कि 5 साल में बढ़ा कितना है further period जब हुआ है पहले था 720 और हो गया आपका हजार बीस तो यह 5 साल है 5 साल में आपका बढ़ा कितना है कि आप 500 जब्रप्या पांच साल में 300 रुप्या बढ़ा है इसका मतलब एक साल में कितना बढ़ा है इन वन एयर्स यह बढ़ा है साट रुपिया पोस्टन हीजी हो गया आप दो तरह से भी बना सकते हैं इसको ठीक है या तो आप साथ साल पकड़िये या सिर्फ यह पकड़िये कि पांच साल में बढ़ा कितना तो पांच साल में साथ सो बीस से अजार बीस हो गया इसका मतलब इसला दो साल में कितना बढ़ा साट रुपिया वनली शाट रुपिया बढ़ा तो आप यहां पर क्या बुला है। यहां बुला है find the principal हम इस वाले टर्मको पकड़िये हैं दो साल के बार एक्ड़ियोग हो गया इसका मतलब क्या हुआ हुआ इसका मतलब हुआ इमाउंट आ होता है वहीं तो पिंस्पल होता है तो पिंस्पल हो जाएगा च्छे सो अब आप ऐसे भी इसको पकड़ सकते हैं फॉर्दर पांच साल इसका मतलब साथ साल के बाद हो गया हजार बीस और दो साल के बाद हुआ नेखिन अची से कक्ला इटेश्टो कि इसको इससे सब्चेस्ट के मतलब होता है पाद आत्रयल दो कुरल बील अच्छे मैं है तो इसमेंmera सुझ हराम पैसा चुपा हुआ है अच्छा अज पैसा तो और बढ़ते हैं हम लोग इसको इरेज कर देंगे यह कोस्चन आप लोगों को बनाना है और बनागे कमेंट करना है ठीक है देखिए यह क्या बोला है वार्ट सम उपमनी विले मान टू पांसो पीस इंपान साल में और एंड रूपीज 558 इन सेमें अर्सेट सिंपलेटेट कितना रूपिया आप रखिएगा कि वह पांसाल के बाद पांसो पीस रूपिया हो जाए और साथ साल के बाद पांसो असर जो लोग अभी नए नए वीडियो देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और पहले वाला वीडियो जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा उसको जरूर देखे सिंपल इंटेस्ट को और एक वीडियो आएगा उसमें complete हो जाएगा उसके बाद compound interest और compound interest होने के बाद दोनों को मर्ज करके एक question series दिया जाएगा आप लोगों को WhatsApp गुरूप या टेलिग्राम गूरूप पे अपलोड किया जाएगा दोनों गूरूप को आप जोइन करके रखें ज्यादा notification आता नहीं है अगर आप लोगों को लगे कि WhatsApp और टेलिग्राम में ज्यादा notification यूटूब पर सोब करा दिया जाएगा जब तक आप लोग एटेम्ट नहीं कीजिएगा मैंत क्या बोलता है प्रेक्टिस जतना ज्यादा प्रेक्टिस कीजिएगा उतना ज्यादा improvement होगा नहीं तो कुछ नहीं होगा तब तक मिलते हैं फिर नेक्ट वीडियो में आपको को कुछ भी जानकारी या कुछ डिमांड हो यह वीडियो देखना है मतलग मैट का हो जीके का हो जो भी हो कमेंट कीजिए कॉंटेक्ट नमर दिया होगा उस पर आप कॉंटेक्ट कीजिए ठीक है ओफ-लाइन किलास भी सुरू होगा लोगडान का लेकर तोरह सा डिले हो रहा औ तो देख नहीं पाते होंगे तो अनिस्टल कर दिये मोधी जी बहुत अच्छा काम किये यूद को तोजा सा फुला छोड़े पर इतना भी नहीं छोड़े कि वो टिक टोक में टाइम बेस्ट करें आप लोग जरूर से सब गुरूप से जुड़िए ठीक है और प्रेक्स किय किजिए आप लोग कमेंट्स किजिए यहां तक कि अभी किलास से सुरू होने वाला है और उसके बाद पीजिक किलास से लेगे ठीक है मिलते हैं तब तक नेक्ट वीडियो में